परीक्षा से भाग जाना आसान होता है मेरे दोस्त, ज़िंदगी का हर एक पल इम्तिहान होता है और सोचने वाले को बहुत कुछ नहीं मिलता है ज़िंदगी में, लेकिन मेहनत करने वालों के कदमों में जहान होता है। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अवध विश्वविद्यालय के b.Ed फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सब्जेक्ट्स ज्ञान एवं पाठ्यक्रम के पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर को। और शुरू में शायरी सुनाने का मतलब यही था कि मैं चाहता हूं कि आप दो दिन अपने ज़िंदगी का दो दिन इस विषय को दें, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम को दें और इतनी मेहनत करें कि पूरे सब्जेक्ट्स को आप अगले दो दिनों में ख़त्म कर दें। मैं आपके साथ हूं, मैं आपको हेल्प करने के लिए यहाँ पे अवेलेबल हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करूंगा और बताऊंगा कि किस टॉपिक से कौन-कौन से प्रश्न आए थे और वो कौन से ऐसे टॉपिक हैं जिससे हर साल प्रश्न पूछे जाते हैं, और साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि उसका आंसर आपको कहाँ मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, एक बार फिर से रिपीट कर दूं, अवध विश्वविद्यालय b.Ed फर्स्ट ईयर ज्ञान एवं पाठ्यक्रम आपका फर्स्ट सब्जेक्ट। दोस्तों आपके दो प्रश्न आते हैं लॉन्ग आंसर में, पंद्रह नंबर के दो प्रश्न आपको लिखने होते हैं। और पिछले चार सालों के जब आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको लगेगा कि एक टॉपिक ऐसा है जिससे हर साल एक प्रश्न लॉन्ग आंसर में पूछा गया है। तो आइए टॉपिक वाइज देखते हैं कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न आए हैं और वो कौन सा प्रश्न है, कौन सा टॉपिक है जिससे लॉन्ग में हर साल पूछा जाता है। तो आपके स्क्रीन पे शेयर की गई इस पेज को आप ध्यान से देखिए। इस पेज में आप देखेंगे, मैंने पहले भी बताया था, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद और यथार्थवाद, ये जो चार इज्म हैं, जो चार वाद हैं, आइडियलिज्म, नेचुरलिज्म, प्रैग्मेटिज्म और रियलिज्म, इन चार सालों में, इन चार, इन चार वादों में अगर आप देखेंगे तो हर साल एक प्रश्न आपसे पूछा है। शुरुआत करते हैं दोस्तों दो हज़ार अठारह से। दो हज़ार अठारह के लॉन्ग में आपसे पूछा था कि प्रयोजनवाद के अनुसार शिक्षा क्या है, शिक्षा का उद्देश्य क्या है और आधुनिक शिक्षा में, शिक्षा व्यवस्था में इसकी क्या सार्थकता है या फिर इसका क्या महत्व है, ये दो हज़ार अठारह में पूछा था। ठीक उसी प्रकार से दो हज़ार उन्नीस के लॉन्ग में पूछा था आपसे कि आदर्शवाद से आप क्या समझते हैं, आदर्शवाद के मुख्य सिद्धांत क्या हैं और आदर्शवाद के मुख्य गुण एवं दोष की व्याख्या करिए, दो हज़ार उन्नीस में पूछा था। अगर हम दो हज़ार बीस लॉन्ग आंसर की बात करें तो दो हज़ार बीस में पूछा था यथार्थवाद शिक्षा के गुण एवं दोष का संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। सॉरी, ये दो हज़ार बीस लॉन्ग में आपसे पूछा था। अगर वही हम दो हज़ार इक्कीस लॉन्ग की बात करें दोस्तों तो दो हज़ार इक्कीस में प्रकृतिवाद के अनुसार पाठ्यक्रम एवं शिक्षण विधियाँ क्या होती हैं, क्या होनी चाहिए। कहने का मतलब लॉन्ग में आपसे हर साल इन चारों वादों में से एक प्रश्न आया है और केवल लॉन्ग में ही नहीं, इसके अलावा शॉर्ट में भी दो प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। आप स्क्रीन के इस पेज को देखेंगे तो आप ऊपर से देखिए, चलिए ऊपर से हम शुरू करते हैं और देखते हैं कि दो हज़ार उन्नीस के शॉर्ट में, सॉरी दो हज़ार अठारह के शॉर्ट में ये पूछा गया था कि आदर्शवाद क्या है, आधुनिक शिक्षा को इसने किस प्रकार से प्रभावित किया। ठीक है, अगर वहीं फिर हम बात करें दो हज़ार बीस के लॉन्ग में पूछा, जो कि हम देख चुके हैं। दो हज़ार इक्कीस के शॉर्ट में आपसे एक नंबर में पूछा था कि आदर्शवाद के कोई दो उद्देश्य बताइए, और दो हज़ार इक्कीस के लॉन्ग में आपसे प्रकृतिवाद के बारे में पूछा था और यहाँ देखिए 2020 और 2019 में फिर से प्रकृतिवाद के बारे में शॉर्ट में पूछा है। कहने का साफ तात्पर्य है दोस्तों कि इस पेज को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और आप यकीन माने आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद और यथार्थवाद, इन चार वादों से हर साल दो प्रश्न आपके शॉर्ट में आठ आठ नंबर में और एक प्रश्न आपसे लॉन्ग आंसर पंद्रह नंबर में हर साल पूछा गया है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने यह क्वेश्चन प्रिपेयर कर लिया होगा। अगर नहीं दोस्तों, यह वीडियो मैं आपके स्क्रीन पे शेयर करूंगा, इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इस वीडियो में इन चारों वादों की तुलना की गई है, कंपैरिजन किया गया और इन चारों वादों के बारे में बताया गया है। आप इसको देखेंगे, आपको बहुत हेल्प मिल जाएगा इन चारों वादों को समझने में। तो आपने देखा चारों वाद थे, ठीक है दोस्तों। अब आइए हम बात करते हैं शिक्षा और शिक्षा दर्शन। अब शिक्षा और शिक्षा दर्शन से देखिए आपके कैसे प्रश्न पूछे गए हैं। आपसे पूछा गया कि शिक्षा को परिभाषित करिए, ये आपसे वेरी शॉर्ट 2020 और 2019 में पूछा गया है। और आपसे पूछा गया कि शिक्षा तथा साक्षरता में अंतर, difference between education and literacy, ये आपसे पूछा गया 2020 के वेरी शॉर्ट में। और जीवन में शिक्षा का स्थान क्या है 2021 में पूछा गया था। और 2019 के शॉर्ट यानी कि 8 नंबर में आपसे पूछा गया था कि शिक्षा के व्यापक अर्थ के व्यर्थ के बारे में, व्यापक अर्थ के बारे में प्रकाश डालिए। 2019 शॉर्ट, 2020 शॉर्ट में शिक्षा की प्रकृति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। और 2020 शॉर्ट में सांस्कृतिक विरासत के मुख्य सुरक्षा के लिए शिक्षा क्यों आवश्यक है और शिक्षा के मानवीय मूल्यों के विकास में समुदाय की क्या भूमिका है। तो दोस्तों शिक्षा से संबंधित एक प्रश्न आपके शॉर्ट में अक्सर पूछता है। और शिक्षा दर्शन दोनों एक सिक्के के दो पहलू कहे जाते हैं, दोनों एक दूसरे से जुड़े होते हैं। तो आपका एक प्रश्न शिक्षा से रहता है, उसके अथवा में दूसरा प्रश्न आपके शिक्षा दर्शन से रहता है। तो शिक्षा दर्शन के बारे में जैसे कि 2021 के वेरी शॉर्ट में पूछा था कि शिक्षा दर्शन की अवधारणा क्या होती है। साथ ही साथ 2020 और 21 के शॉर्ट यानी कि 8 नंबर में आपसे पूछा था कि शिक्षा में दर्शन की क्या आवश्यकता है, वर्णन करिए। और आपसे 2021 के शॉर्ट में पूछा था शिक्षा एवं दर्शन के संबंध की विवेचना कीजिए। दोस्तों ये सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सॉरी बीस इक्कीस में अक्सर पूछा गया है कि शिक्षा और दर्शन की क्या क्या समानता है, या शिक्षा और दर्शन में क्या संबंध है, या शिक्षा और दर्शन एक सिक्के के दो पहलू हैं, इस पर प्रकाश डालिए। तो इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछते हैं। चलिए, शिक्षा दर्शन से क्या अभिप्राय है। और देखिए 2019 में मैं वही प्रश्न जिसको कह रहा था कि शिक्षा और दर्शन एक सिक्के के दो पहलू है, संक्षेप में वर्णन करिए। और दोस्तों 2018 में पूछा था कि दर्शन की सहायता के बिना शिक्षा की कला अपूर्ण है, मतलब शिक्षा का दर्शन क्यों करना है, विद्या और अविद्या में अंतर और विद्या से क्या तात्पर्य है। तो दोस्तों शिक्षा तथा शिक्षा दर्शन, शिक्षा और शिक्षा दर्शन में संबंध, शिक्षा क्या है, उसकी प्राकृतिक विशेषताएं और परिभाषा, ठीक उसी प्रकार से शिक्षा दर्शन की अवधारणा क्या होती है, इन सारे चीज़ का ना, इन सारे प्रश्नों का एक वीडियो में एक्सप्लेन किया गया है। और मुझे पक्का पता है कि वो वीडियो आप देख चुके हैं। इस थंबनेल के साथ वो वीडियो है जिसमें बेहतरीन रूप से शिक्षा और दर्शन के संबंध, शिक्षा और दर्शन के अलग-अलग परिभाषाएं, उनके अर्थ, उनके विशेषता और प्रकृति के बारे में बात किया गया है। इसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, प्लीज़ आप इसको जरूर देखिएगा अगर अभी तक आप नहीं देखे तो। तो हमने दो पॉइंट्स कवर अप कर लिए। पहला, जो लॉन्ग में पूछे जाते थे, कौन सा? आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, यथार्थवाद। और साथ ही साथ हमने एक और पॉइंट देखा, शिक्षा और शिक्षा दर्शन, राइट। तो ये दो पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों, अगर आप ये दो पॉइंट प्रिपेयर कर लेते हैं तो बहुत हद तक आपका 40% सिलेबस कंप्लीट हो जाता है। अब आइए चलते हैं तीसरे पॉइंट पे, जहां से अक्सर आपसे सवाल पूछता है। दोस्तों तीसरा आपका सवाल है सोशलाइजेशन, मतलब समाजीकरण और मॉडर्नाइजेशन और आधुनिकीकरण। ये दोस्तों इससे भी कई बार सवाल पूछा जाता है और हर साल तो शॉर्ट में पूछा ही जाना है। सवाल कैसे पूछा जाता है देखिए कि आ, समाजीकरण की प्रक्रिया एक परिवार की भूमिका है, आ, इसका वर्णन करिए, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन के विकास में शिक्षक की भूमिका, एक शिक्षा कैसे समाज को परिवर्तन कर सकता है, यह 2021 के शॉर्ट में पूछा था। सामाजिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, सामाजिक परिवर्तन एवं आधुनिकीकरण में क्या अंतर है, शिक्षा के द्वारा समाजीकरण की प्रक्रिया पर प्रकाश डालिए और आधुनिकीकरण से आप क्या समझते हैं, और शिक्षा और आधुनिकीकरण शीर्षक पर एक निबंध लिखिए और इसके साथ <clears throat> सॉरी आधुनिकीकरण के मुख्य उद्देश्य क्या हैं और सामाजिक प्रथाओं से आप क्या समझते हैं। तो ये वो सारे प्रश्न हैं जो समाजीकरण से पूछे गए हैं। इसके अलावा थोड़े से और प्रश्न हैं, जैसे कि समाजीकरण से कि शिक्षा में समाजशास्त्र की क्या हो सकता है, समाजशास्त्र से आपसे पूछा जाता है। यह प्रश्न देखिए 2019, 18 और 21 में पूछा गया है कि शिक्षा के समाजशास्त्र की क्या अवधारणा है, समाजशास्त्र एवं शिक्षा के संबंध का वर्णन करिए और ओटावे के अनुसार शैक्षिक समाजशास्त्र को परिभाषित करिए और शैक्षिक समाजशास्त्र की और प्रकृति परिभाषा, इसके बारे में बात करना है। दोस्तों ये हो गया आपके तीन टॉपिक, ठीक। समाजशास्त्र, समाजीकरण और आधुनिकीकरण के बारे में इस वीडियो में डिस्कस किया गया। प्लीज़ आप इस वीडियो को जरूर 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 देखिएगा, बहुत अच्छे तरीके से उसमें एक्सप्लेन किया गया। दोस्तों आपके लगभग सिलेबस कंप्लीट कर दिए गए हैं, कुछ और प्रश्न हैं, केवल दो टॉपिक और आपका रह गया है, उन दो टॉपिक को देख लीजिए, उसके बाद आपकी यह वीडियो खत्म होगी। वो टॉपिक क्या है तो इसके अलावा जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो बस एक लाइन में मैं ख़त्म करना चाहूँगा, वो है पाठ्यक्रम। जी हाँ, पाठ्यक्रम का अर्थ, परिभाषा, इसकी विशेषता, प्रकृति और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कि पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत क्या होते हैं, ठीक है, the theories of curriculum constructions. बहुत बार सवाल पूछा गया है, अगर 18 से 21 तक देखेंगे तो सेम इसी प्रश्न को पूछा गया है। चलिए एक बार स्क्रीन पे आपके साथ मैं शेयर कर देता हूं कि पाठ्यक्रम के प्रकार का वर्णन कीजिए, पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत क्या है, 2021, 2018, 2019। ये देखिए 2018 और 2019 के लॉन्ग यानी कि 15 नंबर में सवाल पूछा गया है। पाठ्यक्रम <clears throat> सॉरी शिक्षा उद्देश्य में पाठ्यक्रम के बीच संबंध याद कीजिए 2021 लॉन्ग में, पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या में अंतर और पाठ्यक्रम का उद्देश्य क्या होना चाहिए, पाठ्यक्रम निर्माण में शिक्षक की भूमिका क्या होनी चाहिए, और एक अच्छे पाठ्यपुस्तक, ये बड़ा अच्छा प्रश्न है, आपसे पूछता है कि एक अच्छे पाठ्यपुस्तक की क्या गुण होनी चाहिए, the quality of good text book. और दोस्तों इसके भी आंसर्स आप इस वीडियो में देखेंगे।
तो बिल्कुल एक्सप्लेन किया गया है कि पाठ्यक्रम के बारे में संपूर्ण चीज़ें क्या होती हैं, इसके प्रकृति, प्रकार, उद्देश्य, हर एक चीज़ इसमें डिस्कस किया गया है। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा दोस्तों, आप वहां से ज़रूर देखिएगा। दोस्तों यह वीडियो यही समाप्त होती है। दो और पॉइंट जिससे अक्सर आपसे सवाल पूछते हैं वो है राष्ट्रीय एकाकीकरण, नेशनल इंटीग्रेशन और अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, मतलब इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग। दोस्तों इससे भी आपसे सवाल पूछा गया है। देखिए एक प्रश्न तो आपसे पूछेगा कि राष्ट्रीय एकाकीकरण, राष्ट्रीय एकता और अंतर्राष्ट्रीय एकता, अंतर्राष्ट्रीय अवबोध या अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना, इससे एक प्रश्न आपसे जरूर पूछा जाता है। Last but not the least, video को खत्म करने से पहले मैं आपको बता दूं कि बौद्धकालीन, मुस्लिम कालीन और वैदिक कालीन, इससे दोस्तों आपसे एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा जिसके बारे में इस वीडियो में बताई गई। चलिए इस वीडियो को कंक्लूड करते हैं। कंक्लूड करने का मतलब अब आप यहाँ से थोड़ा सा सीरियसली समझ जाइए कि आपको पढ़ना क्या है। पहला टॉपिक, अगर आपको लॉन्ग की बात करें तो लॉन्ग आंसर्स के लिए सबसे पहली बात कि आपके जो चार वाद हैं, इसको बड़ा ध्यान से समझिएगा। जो आपके चार वाद हैं, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, यथार्थवाद और प्रयोजनवाद, इन चार वादों में से आपके कम से कम दो प्रश्न आपके एग्जाम्स में मिलने वाले हैं। आप आज ही इसको कवर अप करिए, ठीक है। चलिए ये हो गया। इसके अलावा मुस्लिम कालीन, वैदिक कालीन और बौद्धिक कालीन, इन तीन कालीन की आदर्श उद्देश्य क्या थे और शिक्षा के बारे में इन्होंने क्या कहा था। वैदिक कालीन, मुस्लिम कालीन और, और, अ, बौद्धकालीन, इन काल में शिक्षा कैसा था और इन काल के शिक्षा के आदर्श और उद्देश्य क्या थे और इन काल में गुरु के आचरण क्या थे। तो इन तीनों से एक प्रश्न आपको कंफर्म मिलना है। तो दो टॉपिक हो गया, एक वाद और दूसरा ये कालीन शिक्षा, ये दो टॉपिक हो गया। तीसरा पॉइंट पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम की अर्थ, परिभाषा, पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत, ये तीन पॉइंट हो गए। और चौथा दोस्तों आपका शिक्षा और शिक्षा दर्शन, शिक्षा और शिक्षा दर्शन में संबंध पूछ ले या फिर शिक्षा और शिक्षा दर्शन के अर्थ, प्रकृति, विशेषता पूछ ले, तो ये हो गए चार टॉपिक। पांचवा दोस्तों, पांचवा आपका है समाजीकरण, आधुनिकीकरण और राष्ट्रीय एकता, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय अवबोध, इनसे आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों ओवरऑल आपका यही सब्जेक्ट है, यही सिलेबस है, आपके सारे प्रश्न इसी से मिलेंगे। और यकीन मानिए जो भी मैंने टॉपिक और जो भी मैंने पॉइंट बताई है उसका मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। आप जब मेरे चैनल के टेलीग्राम पे आएंगे, प्लेलिस्ट में आएंगे, तो वहाँ पे आपको एक सब्जेक्ट मिलेगा knowledge and curriculum paper one का, ठीक है, B Ed paper one knowledge and curriculum. तो इस डिस्क्रिप इस प्लेलिस्ट में अगर आप देखेंगे तो सारे वीडियोस आपके अवेलेबल हैं। अगर आप किसी और के भी यूट्यूब से केवल टॉपिक सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो प्लीज़ आप इन फर्स्ट पेपर को ख़त्म करते हैं, आज कंप्लीट कर लेते हैं। सिलेबस समझ आ गया, क्वेश्चन समझ में आ गया, अब चलिए इसके आंसर्स हम पढ़ेंगे, देखेंगे और दो दिन में इस पूरे सब्जेक्ट को हम ख़त्म करते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सब्जेक्ट समझ में आया होगा।
ये जो क्वेश्चंस का पीडीएफ है मैं अपने टेलीग्राम के साथियों को टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा। अगर आप नहीं जुड़े हैं टेलीग्राम से तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा, वहाँ पे क्लिक करके आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। आंसर्स के वीडियो अवेलेबल हैं और मैं एक नई सीरीज टारगेट सीरीज में रिवीजन क्लासेस करा के उसके आंसर्स बता रहा हूँ, उसको मैं जारी रखूँगा। तो शिक्षा दर्शन और बहुत सारे वीडियोस बन चुके हैं, बाकी की वीडियोस और बन जाएंगे रिवीजन क्लास में। बाकी इसके पहले जो वीडियोस अवेलेबल है आप उसको ज़रूर देखिएगा। दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट में अपनी राय जरूर दें, उस आधार पर मेरे आगे की वीडियोस रहेंगे। मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।